मेरा व्यंग संग्रह है मौन मुस्कान की मार। मैं आज उसका एक व्यंग आपको सुनाता हूँ। व्यंग का नाम है लाठी गली। डॉक्टर लालचंद साठी, जिनके कर्मों के कारण कस्बे के लोग उनको डॉक्टर लाठी कहने लगे। जिस गली में वे रहते थे उस बेनाम गली को लोगों ने उनका नाम देकर लाठी गली के नाम से प्रसिद्ध कर दिया था। उस गली में घुसते ही आप घेर लिए जाते थे और घेरे जाने वाले व्यक्ति को पता ही नहीं चलता था कि वो घेर लिया गया है। मैं अपने एक मित्र से मिलने पहली बार गढ़दमोह पहुंचा था। घंटा घर से दाएं लेते ही उस गली में घुस गया। मैं थोड़ा आगे बढ़ा ही था तो देखा कि वो गली अचानक से तीन गलियों में फिर से फूट गई। मैं चक्कर में पड़ गया कि अब इधर से मैं किस गली में घुसूं। पता पूछने के लिए जेब से मैंने पर्ची निकाली और पास में खड़े एक नौ दस साल के बच्चे की तरफ देखा। इससे पहले मैं कुछ बोलता कि वो बच्चा अचानक मुझे देख के जोर से चिल्लाने लगा, दादाजी मरीज, दादाजी मरीज। ये आवाज सुन के बालकनी में एक नवयुवती प्रकट हुई। उसने ऊपर से ही मेरा मुआयना किया और पीछे की तरफ मुंह उठाकर जोर से चिल्लाई, बाबूजी मरीज, बाबूजी मरीज। मैं हकबका गया। इतने में बड़ी फुर्ती से नीचे वाली खिड़की खुली जिसके सामने मैं संयोगवश खड़ा था। खिड़की में मुझे एक जवान लड़के का बेहद दुबला पतला चेहरा दिखाई दिया। उसने अपनी आंखें मुझ पे गड़ा दी जैसे कोई जादूगर सम्मोहित करने के लिए अपनी आंखों को ऑब्जेक्ट की आंखों पर गड़ा देता है, और मुझ पर आंखें गड़ाए हुए ही जोर से हाँक लगाई, बाबूजी मरीज। मैं वहां से भागना चाहता था कि अचानक मुझे लगा कि मेरे पते की पर्ची वाला हाथ मुझसे विपरीत दिशा में खिंच रहा है। मैं कुछ समझूं इससे पहले ही मैंने अपने आप को एक कमरे में अंदर खड़ा पाया। सफेद साड़ी में लिपटी एक बेहद मोटी महिला के हाथ में मेरा हाथ था। उसने कमरे में रखी बेंच पर लगभग मुझे धकेलते हुए बैठाने की कोशिश की और मुझे पकड़े हुए ही जोर से आवाज लगाई, डॉक्टर साहब मरीज, डॉक्टर साहब मरीज। मैं बेंच पर अध बैठा ही हुआ था कि अचानक हरे पर्दे के पीछे से किसी ने मेरा दूसरा हाथ पकड़ के मुझे पर्दे के पीछे खींच लिया। अब मैं जिसके सामने खड़ा था वो बेहद लंबा, करीब सवा छह फुट का बहुत जर्जर शरीर था। गले में स्टेथोस्कोप लटका है, सरसों के तेल से चिपके हुए बाल, सफेद रंग की फुल शर्ट, काला पैंट, बेल्ट पेट से बहुत ऊपर और छाती से थोड़ा नीचे बंधा हुआ था। पैर में नीली बद्दी वाली हवाई चप्पल। मैं सन्नाया हुआ सा खड़ा था और वे भन्नाए हुए से मुझे देख रहे थे। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि मामला क्या है। ये पूरा घटनाक्रम सड़क से घसीटकर कमरे में घुसेड़ने तक करीब डेढ़ मिनट में घट गया था। पते की पर्ची अभी भी मेरे हाथ में थी। मैंने पर्ची वाले हाथ को ऊपर उठा के बोलने के लिए मुंह खोला ही था कि उन्होंने जोर से डांटते हुए मुझसे कहा, शट अप, बिल्कुल चुप। फिर आदेश देते हुए मुझसे बोले कि जोर से अपने दोनों हाथों की मुट्ठी बांधो। मैंने कहा जी, मैं कुछ समझा नहीं। वे बोले चुप, बिल्कुल मुट्ठी बांध। मैंने घबराहट में अपनी मुट्ठियां बांध दी। वे बोले अब पूरी ताकत से दीवार पे मारो। कुछ ना समझते हुए मैंने दोनों मुट्ठियां दीवार पर दे मारी। वे बोले कैल्शियम ठीक है तुम्हारा, हड्डियों में कोई समस्या नहीं है। मैं अचंभित सा उनको देखने लगा। वे फिर बोले, अब जितनी जोर से सांस रोक सकते हो रोको। कुछ कहने के लिए मेरे होंठ खुले ही थे कि उन्होंने फिर से मुझे जोर से फटकारा, चुप, सांस रोक। मैंने सांस रोक ली और करीब 40 सेकंड में मेरा मुंह लाल पड़ गया। वे बोले, हम्म, ब्लड प्रेशर भी एकदम नॉर्मल है। फिर बोले, अपनी जगह पर खड़े खड़े 50 बार कूदो। मेरी आंखों में अपने लिए विरोध और मुझे कूदता ना देखकर वो और मोटी नर्स जोर से चिल्ला, कूद। मैं घबरा के कूदने लगा। 50 बार कुदवा के बोले, शुगर भी ठीक है, हाँ भी नहीं भर रही, मतलब फेफड़ा एकदम सही काम कर रहे हैं, हार्ट किडनी सब चकाचक है, फिर तुम क्यों आए हमारे पास, तुम्हारे बाप के पास बहुत पैसा है क्या, है? अभी ठीक से जवान भी नहीं हुए और पड़ गए दवा दारू के चक्कर में। मैंने बहुत शांति से कहा, आप गलत समझ रहे हैं डॉक्टर साहब, मैं तो, मेरा इतना ही कहना था कि डॉक्टर साहब बुरी तरह बिफर गए और बोले, डॉक्टर तू है कि मैं, अब तू मुझे डॉक्टरी सिखाएगा? जबलपुर से लेकर भोपाल तक के डॉक्टर मेरी डायग्नोस को चैलेंज नहीं कर सकते। कागज पे लिख के देता हूं, तेरे सारे पैरामीटर किसी भी मशीन में घुस के चेक करवा लेना का, डिक्टो सेम टू सेम ना निकले ना तो मेरा नाम डॉक्टर लाठी नहीं। अभी तक तेरे घुसते ही तुझे पटक के तेरे पुट्टे पे चार डिस्टिल वाटर का इंजेक्शन ठोक देता तो पट्टे से सौ रुपया निकाल के मेरी टेबल पे रखता अलग से और thank you कहता अलग से। गर्दा मुंह में बैठा हूं, उसका ये मतलब नहीं है कि दिल्ली वालों से कमजोर हूं। मैं बुरी तरह घबरा गया क्योंकि बिना किसी बात के बखेड़ा खड़ा हो गया था। मैंने दीन मुद्रा बना ली और डॉक्टर साहब से बोला, सर मेरा मतलब ये नहीं है, मैं तो सिर्फ पत, उन्होंने मुझे पत पर ही रोक दिया और पता के ता में आ की मात्रा भी नहीं लगाने दी। मुझे फटकारते हुए बोले, अरे पातना कोई बीमारी नहीं बच्चे, छोटा या बड़ा इंसान हो या जानवर सब पाते हैं, मैं खुद डॉक्टर होकर पाता हूँ। गैस पास होना बीमारी का लक्षण नहीं है बल्कि उत्तम स्वास्थ्य की निशानी है। इसका मतलब है कि तुम्हारा लीवर अच्छा काम कर रहा है, बल्कि पादना होना बीमारी का लक्षण है। जितने भी बड़े बड़े लोग हैं ये खाते हैं लेकिन पादना दिल्ली मुंबई जाते हैं, पता नहीं क्यों उनको लोकल डॉक्टर से गैस पास निकलवाने में शर्म सी आती है, जबकि हम कुल बीस रुपये में गैस पास करवा दें, लेकिन नहीं, जब तक एक पात पर वो बीस हजार रुपये खर्च न करना तब तक उनको तसल्ली नहीं होती। डॉक्टरी के धंधे में पाद आजकल पाद नहीं खाद का काम कर रहा है। बड़े बड़े आदमियों की कब्जियत वाली हवा पर लोग फल फूल रहे हैं और क्यों ना फूल हैं, शास्त्रों में स्पष्ट लिखा कि पाद से पुण्यवान सूंघ धर्मात्मा तू कैसो नरक को जाए अन्न की है वासना। पुण्य के कारण ही सेठ लोगों को धन संपत्ति मिलती है, सो गैस होना उनका पुण्य फल है। कुछ लोग उसको सूंघ के पैसा कमा रहे हैं तो ये उनका धर्म फल है। जयपुर में तो सिर्फ एक हवा महल है, लेकिन तुम देश के अन्य शहरों में जाकर देखो सैकड़ों की तादाद में हवा से खड़े हुए हवा महल मिल जाएंगे। कई डॉक्टरों ने पात की दम पे बड़े बड़े बंगले बनवा लिए हैं। हालांकि बड़े आदमी को पदवाना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन कहीं अगर तुम अपने हुनर से उनको पदवाने में सफल होगा ना तो इनकी बात बड़ी प्रतापी पाद होती है, इनके पादने भर से बंगले खड़े हो जाते हैं। तुम भाग्यशाली हो कि तुमको गैस पास हो रही है, अगर गैस पास ना होना बच्चे तो ये संसार सुरा सुंदरी सब निस्सार लगने लगता है। गैस पास ही हो तो स्वयं को तकलीफ होती है, निकल जाए तो समाज को तकलीफ होती है। समाज पीड़ा देने वाले के खिलाफ अनाप शनाप बकने लगता है, उसको पदोड़ा चिरका ना जाने क्या क्या कहता है, हिकारत से दिखता है, लेकिन तुम उसकी चिंता मत करो, वो सब नरक में जाएंगे क्योंकि अन्न की वासना का अपमान कर रहे हैं। शास्त्रों में स्पष्ट लिखा है कि अन्न ही साकार ब्रह्म होता है, अन्न रूपी ब्रह्म जब साकार से निराकार की बिरादरी में जाता है गैस फार्म में, तब आप उसे देख नहीं सकते, सिर्फ अनुभूत कर सकते हैं। तब वो आँख का नहीं नाक का से हो जाता है। और ये संसार का नियम है कि हर आदमी को दूसरे का ब्रह्म बेहुदा और बदबूदार लगता है। इसलिए तुम गौर करना कि इंसान को दूसरे की पात और दूसरे की सफलता फूटी आंखों नहीं सुहाती, लेकिन अपना पात और अपनी सफलता को गुणगान गाते हुए इंसान दिव्यानुभूति से भरा रहता है। अपना ब्रह्म ब्रह्म, दूसरे का ब्रह्म बंधु, ये कोई बात हुई? तुम बिल्कुल बिंदास रहो, जब तक तुमको गैस पास हो रही है बीमारी तुमको छू भी नहीं सकती। तुम बीमार नहीं, पूर्णतः स्वस्थ हो। डॉक्टर लाठी का नियम है कि जो व्यक्ति सलाह देने से ठीक हो जाए उसको खामों का सुई लगा कर लूटना नहीं चाहिए। इसलिए हम तुमसे सिर्फ सलाह के और कंप्लीट बॉडी चेकअप के मात्र पचास रुपए लेंगे। मैंने कहा यह कहां की जबरदस्ती है, मैं क्यों दूं पचास रुपए आपको? मैं तो आपके पास आया नहीं था, आप लोगों ने जबरदस्ती मुझे सड़क से घसीट के दवाखाने में बंधक बना लिया और फिर मैंने तो आपसे कहा नहीं कि आप मेरा चेकअप कीजिए। आप जबरदस्ती मेरा चेकअप कर दे तो मैं क्या करूं? आपका नाती लड़का बहू मुझे देख के मरीज मरीज चिल्लाने लगे तो क्या मैं मरीज हो गया? डॉक्टर साहब बोले अच्छा तो फिर तुम दवाखाने में घुसे क्यों? अरे मैं अपने आप नहीं घुसा हूं डॉक्टर साहब, मैं तो बाहर खड़ा था सड़क पे, वहां से घसीट के जबरदस्ती लाया गया हूं। वे बोले तो फिर तुम हमारे दवाखाने के सामने क्यों खड़े थे हाथ में पर्चा लेके? मैं बोला डॉक्टर साहब मेरा एक दोस्त रहता है यहाँ, सामने तिगड्डा देख के मैं चकरा गया था तो पता पूछने के लिए रुका था उस छोटे बच्चे के पास, वो मुझे देख के मरीज मरीज चिल्लाने लगा तो मैं क्या करता? वे बोले हो गया ना सिद्ध कि तुम मरीज हो। मैंने कहा कैसे? वे बोले कोई भी बुद्धिमान आदमी पता अपने से बड़े आदमी से पूछता है, तुम छोटे से पूछ रहे थे वो भी बच्चा, मतलब तुम बुद्धिहीन हो। बुद्धिहीनता एक किस्म का रोग होता है। फिर तुमने कहा कि तुम चकरा गए, चक्कर आना एक किस्म की बीमारी है। मैं बोला अरे चकरा से मतलब मैं कंफ्यूज था। वे बोले कंफ्यूजन मतलब भ्रम, भ्रम भी एक किस्म की बीमारी है। तुम अपने भ्रम का निवारण चतुर आदमी से ना करवा के चंचल बच्चे से करवा रहे थे, ये पागलपन की प्राइमरी स्टेज है। सो एक बुद्धिहीनता, दो चक्कर आना, तीन भ्रम होना और चार पागलपन। सो अभी तक कुल मिलाकर चार बीमारियां तो पकड़ में आ गई, तुम शारीरिक रोगी नहीं मानसिक रोगी हो। मैं गुस्से से फट पड़ा और जोर से चिल्लाया, आप पागल हैं क्या? अच्छे भले आदमी को मानसिक रोगी कह रहे हैं। उस मोटी नर्स ने लपक के जोर से मेरे दोनों हाथ पकड़ लिए, इतनी ताकत से कि मैं हिल भी नहीं पाया। डॉक्टर साहब ने शांति से मेरी तरफ देखा और मुझे सुनाते हुए बोले, पांचवी बीमारी उन्माद, हिस्टीरिया, तुम्हें उन्माद भी है, ये उसी के लक्षण है। अच्छा हुआ तुम सही समय पे हमारे पास आ गए, इन सब की अभी प्राइमरी स्टेज है। मैं कुछ दवाइयां अपने पास से तुमको देता हूं, दवाई चेकअप सब मिला के साढ़े तीन सौ रुपया में काम हो जाएगा। मैंने कहा मैं फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा डॉक्टर साहब, मैं अभी पुलिस थाने जाता हूं। वे बोले उससे पहले मैं तुमको पागल खाने भिजवाता हूं, साढ़े तीन सौ रुपया देते हो या पागल खाने फोन करूं? मैं घबराहट में रोने लगा। मुझे रोता देखकर कागज़ पर उन्होंने छठवीं बीमारी लिखी। बोले तुम्हें अवसाद भी है, इसका पचास रुपया और लगेगा, कुल चार सौ रुपया हुए, रुपया दो और जाओ, नहीं तो मुझे मजबूरन पागल खाने फ़ोन करना पड़ेगा। हम तुम जैसे बीमार पागल को सड़क पर छुट्टा नहीं छोड़ सकते। मैंने कहा लेकिन अभी तो आप कह रहे थे कि मैं पूर्णतः स्वस्थ हूँ।
डॉक्टर लाठी बोले, तब मैं सिर्फ मरीज को देख रहा था, मर्ज को नहीं। अब मैं मर्ज को देख रहा हूं और किसी भी अच्छे डॉक्टर का धर्म होता है कि वो मर्ज को समाप्त करे। तुम्हारी बीमारी बाहरी नहीं भीतरी है, इसलिए चुपचाप मेरा सहयोग करो। मैं उन डॉक्टरों में से नहीं हूं जो मरीज को बचाने के लिए मर्ज को जिंदा छोड़ देते हैं। मैं मर्ज को मिटाने में विश्वास रखता हूं और अगर उसके लिए मुझे मरीज को भी मिटाना पड़ जाए ना तो मैं पीछे नहीं हटूंगा। ये चार आदमी पागल नहीं है जो तुमको देखते ही मरीज मरीज चिल्लाने लगे, जिसमें से एक बच्चा है, बच्चे बोले होते हैं, वो झूठ नहीं बोलते। एक विशुद्ध गृहिणी है, गृहिणियां झूठ नहीं बोलती। एक युवा है जिसके कंधों पर राष्ट्र का हुआ है, युवा शक्ति मुंह फट होती है, वो जो बोल देना वो सच हो जाता है। चलो मान लिया ये सब झूठ बोल रहा है, लेकिन ये जिसने तुम्हें पकड़ के रखा है तुम्हारी माँ के जैसी है, माताएं कभी झूठ नहीं बोलती। तुम पागल हो। पागल आदमी का सबसे बड़ा लक्षण है कि उसको अपना पागलपन नजर नहीं आता, वो दूसरों को पागल कहता है, जो कि तूने अभी मुझसे कहा। मैं तुझे स्वस्थ करना चाहता हूं और तू मुझे लुटेरा कह रहा है। तुझे अपने धन की चिंता है, लेकिन मुझे तेरे मन की चिंता है, क्योंकि तेरी इसी लोभ लिप्सा ने तेरे मन को रुगड़ कर दिया है। तू पागल ही नहीं, एक नंबर का लोभी, लालची, झूठा, मक्कार, भ्रष्टाचारी है। मन के उपचार के लिए धन की परवाह करने वाला सबसे बड़ा पागल होता है। अब मैं पहले तुझे पागल खाने भेजूंगा, फिर पुलिस थाने, और एक बार तू पुलिस थाने पहुंचा तो परमानेंट पागल हो जाएगा। मैं घबरा गया और सचमुच अपने आप को बीमार पागल समझने लगा। मरता क्या ना करता। मैंने जान छुटाने के लिए अपना बटुआ निकाला और चार सौ रुपये उनकी टेबल पर रख दिए। उन्होंने अब पहली बार एक भद्दी सी मुस्कुराहट लाते हुए मुझसे पूछा, भैंसे किसके यहाँ जाना है? मैंने एड्रेस की पर्ची उनके हाथ में रख दी। उन्होंने पर्ची पढ़ के मुझे सख्त निगाह से देखा और बोले, पचास रुपया और दो। मैंने चौंक के कहा, अब किस लिए? वे बोले, तुम्हारी आंख में नंबर है दूर का two point two five cylindrical चश्मा लगेगा। और वो मेरा हाथ पकड़ के लगभग घसीटते हुए सड़क पर उसी जगह ले आए जहां से मुझे घसीट के अंदर लाया गया, और दवाखाने की दीवार से सटे हुए दरवाजे पर लगी एक धुंधली सी नेम प्लेट की तरफ इशारा किया जिस पर मेरे दोस्त का नाम लिखा था। मैं भौचक्का सा कभी नेम प्लेट को देखता तो कभी डॉक्टर साहब को। डॉक्टर लाठी ने दया के भाव से मुझे देखा और कहा कि तुमको दो बीमारियां और हैं, मैं सौ रुपया और लूंगा, एक एंग्जाइटी की और दूसरा भूलने की। तुम अपना बटुआ मेरे दवाखाने में भूल आए हो। ये सुन के मुझे सच में चक्कर आ गया और मैं बेहोश होकर गिर पड़ा। होश आने के बाद जब मैं घर पहुंचा तो पत्नी मुझे देखकर चिंतित हो गई, बोली कि क्या हो गया तुम्हें, तुम एकदम बीमार टूटे हुए क्यों लग रहे हो? मैंने कहा कि जब कोई बलात् हमारी ईमानदारी पर हमला करता है, जब ना चाहते हुए भी हम लूट लिए जाते हैं, जब ज़बरदस्ती हमारे सच को झूठ करार दिया जाता है, जब चार लोग मिलके हमें देखते ही मरीज या पागल कहने लगते हैं, तब अच्छा भला इंसान टूट जाता है।
अनपढ़ आदमी की मार शरीर पर होती है, लेकिन पढ़े लिखे लोग मन मस्तिष्क पर चोट करते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि तन को खंडित करने से कहीं अधिक लाभ मन को खंडित करने में होता है। किसी को नष्ट करना है तो उसको नहीं, उसके विश्वास को नष्ट कर दो, उसका विवेक स्वमेव ही समाप्त हो जाएगा। फिर वो परिवार में रहते हुए भी परिवार का व्यक्ति नहीं, भीड़ का हिस्सा हो जाएगा। मैंने पत्नी की तरफ प्रेम भरी मायूसी से देखा और विवशता भरे स्वर में उससे कहा कि मेरी सबसे अच्छी मित्र, मुझे क्षमा करना, मैं व्यक्ति नहीं रहा, भीड़ हो गया हूं। और भीड़ के लिए सारा संसार सिर्फ एक ही बात कहता है कि भीड़ पागल होती है। मुझे अचानक अपनी पत्नी धुंधली सी दिखाई देने लगी। इस धुंधलेपन का कारण मुझे तब समझ में आया जब मेरे गालों को गर्म पानी की धारा ने स्पर्श किया। ओह, ये तो मेरे आंसू थे जो ना चाहते हुए भी मेरी आंखों से बह रहे थे, और कमाल इस बात का था कि मैं रो रहा हूं, इस बात की मुझे भान ही नहीं था। मैं समझ चुका था कि डॉक्टर लाठी ने मेरा सही डायग्नोसिस किया था कि ये पागलपन की प्राइमरी स्टेज है।